Hello students, O2 IAS Academy में आपका स्वागत है। मेरा नाम है ज्योति कौशल और हम कवर कर रहे हैं साइंस के Physics कवर कर रहे हैं हम बेसिकली। उसमें मैंने दो लेक्चर्स आपके ले चुकी हूँ मैं, जिसमें हमने कवर किया है motion, laws of motion cover किया है, ग्रेविटेशन कवर किया है, ठीक है। उसके बाद वर्क, पावर, एनर्जी, ये सब चीज़ें हमने अलग अलग चीज़ें कवर कर ली हैं। फ्री फॉल क्या होता है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप उस वीडियो को देख सकते हो। आज हम जो लेक्चर कवर करने वाले हैं, जिसके बारे में आज हम बात करेंगे, that is sound. जिसने भी अभी तक O2 IAS Academy की ऐप को डाउनलोड नहीं किया है वो गूगल प्ले स्टोर से जाके O2 IAS Academy की ऐप को डाउनलोड कर सकता है, क्योंकि जो भी अभी वीडियो चल रही हैं उनके रिगार्डिंग जो जितनी भी पीडीएफ्स हैं वो सारी आपको ऐप पर ही अवेलेबल होंगी। ओके, तो बात करते हैं साउंड की। देखो साउंड क्या होता है? साउंड एक ऐसी फॉर्म ऑफ एनर्जी होती है जिसकी वजह से जब वो प्रोड्यूस होती है तो हमारे अंदर एक सेंसेशन ऑफ हियरिंग क्रिएट होती है। मतलब साउंड एक ऐसी एनर्जी है जो कि ट्रैवल कर रही है किसी हवा में, उसके वाइब्रेट जो हैं वो, जो इसके पार्टिकल्स हैं वो वाइब्रेट कर रहे हैं, वो एनर्जी आगे से आगे ट्रैवल कर रही है और जिस तक भी ये एनर्जी पहुंचती है तो उस पर्सन के अंदर ये हियरिंग की सेंसेशन प्रोड्यूस करती है। बाकी साउंड हम प्रोड्यूस कैसे कर सकते हैं, जैसे एक बेल को रिंग करना, ठीक है, इससे, या बहुत सारी ऐसी अलग अलग चीज़ें, फ़ोन चलान, फ़ोन में जो जैसे गाने वगैरह चलाना है ना, उन सब चीज़ों से हम साउंड को प्रोड्यूस कर सकते हैं। अगर हमने साउंड को प्रोपेगेट करना है तो उसके लिए हमारे पास तीन चीज़ें होनी चाहिए। सबसे पहली बात तो हमारे पास एक ऐसी बॉडी होनी चाहिए जो कि साउंड को प्रोड्यूस कर सके, ठीक है। दूसरी बात, एक हमारे पास मीडियम होना चाहिए। मीडियम का मतलब क्या होता है? मीडियम जैसे कि एयर हो गया, जैसे वाटर हो गया। That means एक ऐसी चीज जिसके अंदर कोई ना कोई मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है, और इन मॉलिक्यूल्स को मैं एनर्जी ट्रांसफर कर सकती हूँ। मतलब अगर मैंने कोई भी साउंड प्रोड्यूस करी एक वाइब्रेटिंग बॉडी से, तो वो जो साउंड प्रोड्यूस होगी उसकी वजह से जो हवा के अंदर मॉलिक्यूल्स हैं, जो हवा के अंदर मॉलिक्यूल्स हैं उन तक ये एनर्जी पहुंचेगी। उसकी वजह से इन मॉलिक्यूल्स के पास जब एनर्जी आएगी तो ये आगे पीछे टू एंड फ्रो मोशन में मूव करेंगे। उस मूवमेंट होने की वजह से एक पार्टिकल दूसरे पार्टिकल को एनर्जी ट्रांसफर करता जाएगा और जैसे ही एक रिसीवर आएगा तो उसको ये आवाज़ सुन सकेगी। तो इसीलिए हमें क्या-क्या चाहिए, एक वाइब्रेटिंग बॉडी चाहिए जो कि साउंड प्रोड्यूस कर सके। दूसरा है मीडियम चाहिए जिसमें साउंड ट्रैवल कर सके, मतलब उसके अंदर कुछ ना कुछ मॉलिक्यूल्स होने चाहिए जो मॉलिक्यूल्स एनर्जी को ट्रांसफर करेंगे। और तीसरी बात है एक हमें रिसीवर चाहिए ताकि वो उसको सुन सके, ठीक है। बाकी अगर मैं वैक्यूम की बात करूं तो वैक्यूम एक कोई मीडियम तो नहीं होता, उसके अंदर कोई पार्टिकल्स नहीं होते हैं, इसीलिए हमें साउंड जो है वो वैक्यूम में नहीं सुनती है। क्यों? क्योंकि उसके अंदर कोई मॉलिक्यूल्स नहीं है और कोई भी मॉलिक्यूल नहीं है तो एनर्जी ट्रांसफ़र कैसे होएगी? अगर एनर्जी ट्रांसफ़र ही नहीं हुई तो सेंसेशन ऑफ हियरिंग ही नहीं होएगा, मतलब हमें वो आवाज़ सुनेगी ही नहीं। तो इसीलिए यहाँ पे मैंने दिया हुआ है कि यहाँ पे एक रिसीवर है, ठीक है, यहाँ पे मीडियम है जिसके थ्रू जो साउंड एनर्जी है वो ट्रेवल होती है। नेक्स्ट क्या है हमारा, नेक्स्ट है कि वेव क्या होती है। जो वेव होता है एक पीरियोडिक डिस्टर्बेंस होता है जो कि किसी मीडियम में हो रहा है। फॉर एग्जाम्पल आपने एक पानी के अंदर कोई पत्थर मारा तो वहां पे बहुत सारी ऐसे ऐसे सर्कल सी वेव्स सी क्रिएट हो जाएंगी। That means ये एक पीरियोडिक डिस्टर्बेंस है जो कि क्रिएट किया गया है। और ये होता क्यों है, क्योंकि इनके जो पार्टिकल्स हैं वो आगे पीछे ऐसे ऐसे वाइब्रेट करते हैं, उसकी वजह से ये वेव्स क्रिएट होती हैं, ठीक है। अब वेव्स को हम अलग-अलग टाइप्स में डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, क्लासीफाई कर सकते हैं। जैसे अगर मैं बात करूं कि जो टाइप ऑफ वेव है वो किस मीडियम से ट्रैवल कर रही है, तो उस बेस पे मैं वेव्स को दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकती हूँ। एक होती है आपकी मैकेनिकल वेव और दूसरी होती है आपकी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। जो मैकेनिकल वेव होती है उसको हमेशा कोई ना कोई मीडियम चाहिए होता है ट्रैवल करने के लिए, ठीक है। जैसे आपकी साउंड वेव है, साउंड वेव आपकी एक मैकेनिकल वेव है क्योंकि वो विदाउट मीडियम ट्रैवल नहीं कर सकती, या तो उसे हवा चाहिए, हवा के मॉलिक्यूल्स चाहिए, या उसको पानी चाहिए, या कोई सॉलिड सब्सटेंस चाहिए, ठीक है। उसको कोई ना कोई मीडियम चाहिए ट्रैवल करने के लिए, तो उसको हम कहते हैं कि ये एक मैकेनिकल वेव है। अगर मैं बात करूं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की, तो जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है जब वो वेव ट्रैवल करती है तो वो किसी मीडियम से भी ट्रैवल कर जाती है और किसी और वैक्यूम से भी ट्रैवल कर जाती है। फॉर एग्जाम्पल जो लाइट वेव है, जो आपकी लाइट वेव है वो वैक्यूम से भी गुजर जाती है और आपकी किसी मीडियम जैसे हवा हो गया, पानी हो गया, उसके थ्रू भी वो पास कर जाती है। तो इसीलिए हम उसको कहते हैं कि ये एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का एग्जाम्पल क्या है, लाइट वेव। आपको डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि इलेक्ट्रो इसमें से आइडेंटिफाई करो कि कौन सी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, ठीक है। ऐसे ही आपको पूछा जाता है कि इसमें से आइडेंटिफाई करो कि कौन सी मैकेनिकल वेव है जिसको मीडियम चाहिए, तो साउंड वेव एक उसका एग्जाम्पल हो जाएगा। ओके, अदर टाइप ऑफ जो क्लासिफिकेशन है वेव्स की वो इस पे बेस्ड है कि जो पार्टिकल्स हैं वो किस डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, ठीक है। मान लो एक साउंड एनर्जी क्रिएट हुई, उस एनर्जी ने इन पार्टिकल्स को अपनी एनर्जी दे दी, तो उसकी वजह से ये particle to and fro move करने लग जाएंगे, ठीक है, टू एंड फ्रो मूव करने लग जाएंगे। तो इसका मतलब जो पार्टिकल्स हैं वो टू एंड फ्रो मूव कर रहे हैं, ठीक है, और वेव किस डायरेक्शन में प्रोपेगेट कर रही है, वो भी इस डायरेक्शन में प्रोपेगेट कर रही है। तो इस टाइप की वेव को हम लॉन्गिट्यूडनल वेव कहते हैं, जिसके अंदर जो डायरेक्शन ऑफ वेव है वो सेम है एज जो पार्टिकल है वो किस डायरेक्शन में ऑसिलेट कर रहा है, ठीक है। तो उनको हम कहते हैं लॉन्गिट्यूडनल वेव। इसका मतलब होता है कि particles vibrate to and fro. जो लॉन्गिट्यूडनल वेव है वो कंप्रेशन और रेयरफैक्शन इसके सब पार्ट्स हैं। दैट मींस अगर एक particle to and fro vibrate करेगा तो उससे दो चीजें बनेंगी। एक तो होएगा कंप्रेशन। कंप्रेशन का मतलब है कि मान लो यहां से कोई साउंड प्रोड्यूस हुई, उस साउंड प्रोड्यूस होने की वजह से जो यहाँ वाले पार्टिकल्स थे इनको एनर्जी मिली और, और एनर्जी आने की वजह से इन पार्टिकल्स ने टू एंड फ्रो ऑसिलेट करना शुरू किया। जब ये ऑसिलेट करेंगे तो एक जगह ऐसी बन जाएगी जिसके अंदर जो पार्टिकल्स हैं वो बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है, और एक जगह ऐसी बन जाएगी जिसके अंदर पार्टिकल्स जो हैं वो बहुत कम हैं। जहां पर ज़्यादा पार्टिकल्स हैं उसका जो वॉल्यूम है वो तो हो जाएगा कम और उसका जो प्रेशर है वो हो जाएगा ज़्यादा, ठीक है। प्रेशर और प्रेशर कम और वॉल्यूम ज़्यादा कैसे होएगा? फॉर एग्जांपल मैं आपको पिस्टन का एग्जांपल लेके बताती हूँ। फॉर एग्जांपल ये एक आपने पिस्टन को कंप्रेस किया तो यहाँ पे कुछ ना कुछ मॉलिक्यूल्स थे, हवा के मॉलिक्यूल्स थे, इसका कुछ ना कुछ वॉल्यूम था, मान लो वॉल्यूम we one था और उसका कोई ना कोई प्रेशर था, दैट इज प्रेशर पी वन। तो जिस टाइम पे आपने इस पिस्टन को कंप्रेस कर दिया, आपका पिस्टन आ गया यहाँ तक, तो उस टाइम पे जो आपके एयर के मॉलिक्यूल्स हैं वो एक दूसरे के नजदीक आ जाएंगे। इस टाइम पे इसका जो प्रेशर है वो तो हो जाएगा इंक्रीज, लेकिन इसका वॉल्यूम जो हो जाएगा वो हो जाएगा डिक्रीज। तो pressure and volume are always inversely proportional. तो यहाँ पे मैंने वही बात करी है कि मान लो ये एक एयर मॉलिक्यूल है, इसको एनर्जी मिली और इसने टू एंड फ्रो मूव करना शुरू कर दिया। जब ये टू एंड फ्रो मूव कर, करेगा उस टाइम पे कई जगहें ऐसी बन जाएगी जहां पे जो मॉलिक्यूल्स हैं वो बहुत ज़्यादा इकट्ठे हो चुके हैं, कंप्रेस हो चुके हैं, और एक जगह उसकी ऐसी, कई जगहें उसकी ऐसी बन जाएगी जहां पे जो मॉलिक्यूल्स हैं वो एक दूसरे से अपार्ट हैं, मतलब थोड़ी दूर दूर हैं। जो जगह कंप्रेशन की होगी वहां पर उसका वॉल्यूम हो जाएगा डिक्रीज, क्योंकि मॉलिक्यूल्स नज़दीक आ चुके हैं, लेकिन वहां पर प्रेशर हो जाएगा इंक्रीज। तो ऐसी चीज को हम बोलते हैं कंप्रेशन। लेकिन जो रिफ्रैक्शन वाला, लेकिन जो रेयरफ्रैक्शन है उसके अंदर क्या होएगा, जो मॉलिक्यूल्स हैं एक दूसरे से दूर होंगे, दैट मींस इनका जो वॉल्यूम है वो ज्यादा होगा और इनका जो प्रेशर है वो कम होगा। तो ऐसे जगह या ऐसे region when particles are far apart due to which volume increases and pressure decreases, तो इसको कहते हैं हम रेयरफ्रैक्शन। तो जो लॉन्गिट्यूडनल वेव है वो कंप्रेशन और रेयरफ्रैक्शन के वे में मूव करती है, ठीक है। तो मान लो ये एक साउंड सोर्स है, इसने साउंड प्रोड्यूस करी, ये एक पार्टिकल है, ये जहाँ पे बहुत ज़्यादा कंप्रेस हो गए तो ये हो गया कंप्रेशन, और ये वाली जो पार्ट हो गया ये हो गया आपकी रेयरफ्रैक्शन, ठीक है, ओके। दूसरी टाइप ऑफ वेव जो है जो कि मूवमेंट ऑफ पार्टिकल्स पे डिपेंड करती है वो है आपकी ट्रांसवर्स वेव्स। जो ट्रांसफर वेव है उसमें जो पार्टिकल्स हैं जब उनको एनर्जी मिली तो वो टू एंड फ्रो मोशन में वाइब्रेट नहीं करेंगे, तो वो किस डायरेक्शन में वाइब्रेट करेंगे, वो वाइब्रेट करेंगे अप एंड डाउन डायरेक्शन में। दैट मीन्स इसमें ट्रांसवर्स वेव में मैं ऐसे कह सकती हूँ, दी वाइब्रेशन ऑफ पार्टिकल, जो पार्टिकल की वाइब्रेशन है is different from that of propagation of wave. मैं ये कह सकती हूँ बात। इसका मतलब जो वेव है वो इस डायरेक्शन में मूव कर रही है, लेकिन जो पार्टिकल है वो अप अप और डाउन डायरेक्शन में वाइब्रेट कर रहे हैं। That means जो पार्टिकल्स हैं वो वेव के प्रोपेगेशन के 90 डिग्री एंगल पे हैं। तो इस वेव को हम कहते हैं ट्रांसवर्स वेव। जो भी ट्रांसवर्स वेव है वो क्रेस्ट एंड ट्रफ की वे में मूव करती है। जैसे हमने पढ़ा ना कि जो लॉन्गिट्यूडनल वेव है वो कंप्रेशन और रेयरफैक्शन के वे में मूव करती है, ऐसे ही जो ट्रांसवर्स वेव है वो क्रेस्ट और ट्रफ के वे में मूव करती है। अब क्रेस्ट क्या होता है? जब भी पार्टिकल ऊपर वाली तरफ मूव करता है तो हम बोलते हैं कि इस पार्टिकल ने क्रेस्ट बनाया, और जो भी पार्टिकल जब नीचे वाली तरफ मूव करता है तो हम बोलते हैं कि इसने ट्रफ बनाया। ठीक है, अगर तो ऐसे ही वेव मूव कर रही है, मतलब पार्टिकल्स वाइब्रेट होने की वजह से वेव मूव कर रही है, तो अगर वेव ऊपर की तरफ मूव करी तो हम इसको बोल देते हैं कि ये वेव का क्रेस्ट है। अगर वेव नीचे की तरफ मूव करी तो हम इसको कह देते हैं ये इसका ट्रफ है। ठीक है, तो जो आपकी ट्रांसवर्स वेव होती है उसका एग्जाम्पल हो गया आपका लाइट। तो यहाँ पर मैं ये चीज कह सकती हूँ कि जो आपकी साउंड है, जो आपकी साउंड है वो एक तो साउंड है वो एक तो होगी मैकेनिकल। मैकेनिकल का मतलब है कि इसको कोई ना कोई मीडियम चाहिए प्रोपेगेट होने के लिए। दूसरी बात मैं साउंड के लिए ये बोल सकती हूँ कि ये होगी लॉन्गिट्यूडनल। क्यों? क्योंकि जो साउंड वेव है उसके जो पार्टिकल्स हैं वो सेम डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं एज द वेव प्रोपेगेट्स। ठीक है, तो मैं इसको बोल सकती हूँ कि जो साउंड है वो एक मैकेनिकल होगी और दूसरा है कि वो लॉन्गिट्यूडनल वेव होगी। अगर मैं लाइट वेव की बात करूं तो इसको बोल सकती हूँ कि मैं ये एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है और दूसरा इसका क्या कैरेक्टरिस्टिक है कि ये एक ट्रांसवर्स वेव है। क्यों? क्योंकि इसमें जो पार्टिकल्स हैं वो अप डाउन डायरेक्शन में मूव करते हैं या फिर अपनी वेव की प्रोपेगेशन के 90 डिग्री एंगल पे मूव करते हैं, वाइब्रेट होते हैं। अगर मैं वेव के कैरेक्टरिस्टिक की बात करूं तो वेव के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, जैसे कि ऑसिलेशन क्या होता है, amplitude, frequency, time period, wavelength और वेलोसिटी। ठीक है, ये सारी चीजें हैं जिससे हम वेव को डिफाइन कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल एक पार्टिकल था, ठीक है, उसने क्या किया, अप एंड डाउन वाइब्रेट करना शुरू किया, उसकी वजह से वेव क्रिएट हुई। तो जब एक वेव का क्रेस्ट और ट्रफ बनता है तो उस टाइम पे हम कहते हैं कि इसका एक ऑसिलेशन पूरा हो चुका है। तो एक ऑसिलेशन क्या होता है? Complete movement of particle about their mean position. ये इसका मीन पोजीशन था, ये ऊपर गया तो इसने क्रेस्ट बनाया, ये बिल्कुल नीचे गया तो इसने ट्रफ बनाया और दोबारा से ये अपनी मीन पोजीशन पे आ चुका है। तो इसको हम कहेंगे कि ये एक ऑसिलेशन है। जब एक पार्टिकल अपनी मीन पोजीशन पे दोबारा से वाइब्रेट होने के बाद दोबारा से आ जाए तो उसको हम कहते हैं कि इसकी एक ऑसिलेशन कंप्लीट हो चुकी है।
Now what is amplitude? जब एक पार्टिकल कितनी मीन पोजीशन से एक्सट्रीम पोजीशन पे जा रहा है, मतलब उसने कितना डिस्टेंस कवर किया एक्सट्रीम पोजीशन पे जाने के लिए, उसको हम कहते हैं एम्पलीट्यूड। फॉर एग्जाम्पल इसने यहाँ से यहाँ जाने के लिए पाँच सेंटीमीटर मूव किया, मतलब अपनी मीन पोजीशन से कोई भी पार्टिकल पाँच सेंटीमीटर ऊपर गया और पाँच सेंटीमीटर नीचे गया, तो इस टाइम पे हम बोलते हैं कि इसका जो एम्पलीट्यूड है वो फाइव सेंटीमीटर है। हम एम्पलीट्यूड को ए से डिनोट करते हैं और उसकी जो यूनिट्स होती हैं वो हम लेंथ की यूनिट्स ही लेते हैं, जैसे कि सेंटीमीटर वगैरह। तीसरी बात है आपकी फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी का मतलब होता है फॉर एग्जाम्पल एक वेव ट्रेवल कर रही है, ठीक है, तो मैंने उसका टाइम पीरियड नोट कर लिया कि जो एक वेव है उसकी जो एक ऑसिलेशन है वो एक सेकंड में कंप्लीट हो रही है, ठीक है। मैंने क्या बोला कि एक वेव जब ऑसिलेट कर रही है उस टाइम पे उस वेव की जो एक ऑसिलेशन है वो एक सेकंड में कंप्लीट हो रही है, ठीक है। तो इसका मतलब इसकी फ्रीक्वेंसी जो है वो है कि इसने एक सेकंड में कितनी वेव्स प्रोड्यूस करी। ऑसिलेशन का मतलब यही होता है कि उसने कितनी वेव्स करी, ठीक है। तो एक सेकंड में कितनी वेव्स क्रिएट करी हैं उसको हम कहते हैं फ्रीक्वेंसी, ठीक है। It is the number of sound waves produced per second. इसको हम डिनोट करते हैं, फ्रीक्वेंसी की जो यूनिट होती है वो होती है हर्ट्ज, ठीक है। नेक्स्ट है आपका टाइम पीरियड। जो टाइम पीरियड है, टाइम पीरियड मैंने बता दिया कि एक वेव को ऑसिलेट करने के लिए कितना टाइम लगा, उसको हम कहते हैं time period. The time taken to complete one oscillation is denoted by T, ठीक है। अगर मैं बात करूं फॉर एग्जांपल इसकी एक ऑसिलेशन और ये है इसकी दूसरी ऑसिलेशन, ये पूरी ऑसिलेशन इसने वन सेकंड में कवर करी, तो मैं कह सकती हूं कि इसने दो हर्ट्ज इसकी फ्रीक्वेंसी है। क्यों? क्योंकि इसकी जो ऑसिलेशन है एक सेकंड में वो टू, टू है। ओके, नेक्स्ट है आपका वेवलेंथ। वेवलेंथ का मतलब होता है कि अगर एक वेव ने एक ऑसिलेशन करी तो यहां से लेके यहां तक का उसका कितना डिस्टेंस है, इसको हम वेवलेंथ की वे में मेजर करते हैं और इसको हम डिनोट करते हैं लैम्डा, ठीक है, इसको हम डिनोट करते हैं लैम्डा के वे में। तो distance between two consecutive crests और ट्रफ, मान लो ये एक क्रेस्ट है और इसके बाद ये एक क्रेस्ट है, तो एक और दूसरे क्रेस्ट के बीच का जितना भी डिस्टेंस होगा आपका वो मैं वेवलेंथ के वे में मेजर कर सकती हूँ, ठीक है, जिसको हम लैम्डा के वे में डिनोट करते हैं। नेक्स्ट है आपका वेलोसिटी। वेलोसिटी का मतलब आपको पता ही है, वेलोसिटी होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम, है ना, distance upon time. That means एक वेव ने एक, एक सेकंड में कितना डिस्टेंस कवर किया है या कितने टाइम में एक वेव ने कितना डिस्टेंस कवर किया है, उसको हम वेलोसिटी की वे में मेजर कर सकते हैं। जो आपका रिलेशन है फ्रीक्वेंसी, वेलोसिटी और वेवलेंथ का, वो ये है कि जो फ्रीक्वेंसी है वो होता है velocity upon wavelength. That means जो वेलोसिटी है हम उसको ये भी लिख सकते हैं कि फ्रीक्वेंसी इनटू वेवलेंथ।
ठीक है। या फिर मैं यहाँ पे ऐसे भी बोल सकती हूँ कि जो फ्रीक्वेंसी है वो वेवलेंथ के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। इसका मतलब क्या है, यहाँ पे समझाती हूँ। देखो फॉर एग्जाम्पल ये है आपका एक सेकंड, एक सेकंड में कितनी ऑसिलेशन हो रही है, तो आप यहाँ से काउंट कर सकते हैं कितनी ऑसिलेशन हुई। एक पार्टिकल यहाँ पे था, उसने यहाँ से शुरू किया और उसका जो ऑसिलेशन है वो यहाँ पे कंप्लीट होगी। फिर उसने दोबारा से एक और ऑसिलेशन शुरू की, सेकंड ऑसिलेशन कंप्लीट होगी। फिर उसने दोबारा से शुरू की और उसकी थर्ड ऑसिलेशन कंप्लीट होगी। दैट मीन्स एक सेकंड में उसने तीन ऑसिलेशन करी। तो यहाँ पे मैं ये बोल सकती हूँ कि इसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो होती है कि एक सेकंड में कितनी ऑसिलेशन करी, तो मैं बोल सकती हूँ कि इसकी थ्री हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी है, ठीक है। बाकी अगर मैं लैम्डा की बात करूं, वेवलेंथ की बात करूं, तो यहां से पहला क्रेस्ट शुरू हो रहा है और यहां से दूसरा क्रेस्ट शुरू हो रहा है, तो इन दोनों के बीच में जितना भी डिस्टेंस हो जाएगा वो हमारा हो जाएगा लैम्डा, ठीक है। अगर आपकी जो वेव है एक सेकंड में बहुत ज़्यादा ऐसी ऑसिलेशंस करती हैं तो मैं बोलती हूँ कि इसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो इंक्रीज हो गई है, ठीक है। मतलब इसने एक सेकंड में बहुत ज़्यादा ऑसिलेशन करी है तो इसकी फ्रीक्वेंसी इंक्रीज हो गई है। यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे जैसे इसकी फ्रीक्वेंसी इंक्रीज करती जा रही है, जैसे जैसे ये एक सेकंड में ज़्यादा ऑसिलेशंस करती जा रही है, तो उसका जो वेवलेंथ है वो डिक्रीज करता जा रहा है। यहाँ पे इसका वेवलेंथ ज़्यादा था, लेकिन अगर मैं यहाँ से मेजर करूँ तो इसकी वेवलेंथ जो लैम्डा टू से मैं डिनोट कर रही हूँ तो इसकी वेवलेंथ कम होगी। ऐसे ही जैसे ही और फ्रीक्वेंसी इंक्रीज होएगी तो इसका और लैम्डा जो वेवलेंथ है वो डिक्रीज हो जाएगा। तो यहाँ से आपको फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ का रिलेशन पता चल गया कि ये एक दूसरे से इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। जितना ज़्यादा लैम्डा होगा उतनी कम फ्रीक्वेंसी होगी, या फिर वाइस वर्सा भी कह सकते हैं हम। नेक्स्ट है आपका एम्पलीट्यूड। अगर मैं यहाँ पे एम्पलीट्यूड की बात करूँ तो एक जो पार्टिकल है अपनी जगह से कितनी ऊपर और कितनी नीचे गया, ये मैंने बताया, ये एम्पलीट्यूड है आपका। अगर आप इन दोनों वेव्स को कंपेयर करो तो यहाँ पे जो पार्टिकल है वो अपनी जगह से बहुत ज्यादा दूर तक ट्रेवल कर रहा है, लेकिन यहाँ पे जो पार्टिकल है वो अपनी जगह से कुछ ही दूरी तक ट्रैवल कर रहा है। दैट मीन्स इसका एम्पलीट्यूड इससे ज्यादा हो गया, इस वाले का एम्पलीट्यूड ज्यादा है एज कंपेयर टू दिस. तो ये जो एम्पलीट्यूड है वो आपके साउंड की लाउडनेस को बताती है। जिसका जितना ज्यादा एम्पलीट्यूड होगा दैट मीन्स वो वाली आवाज उतनी ही ज्यादा लाउड होगी, ठीक है। ओके, ये मैंने आपको बता दिया कि जो साउंड होता है वो लॉन्गिट्यूडनल वेव होती है, प्लस वो मैकेनिकल वेव होती है, और जो आपकी लाइट होती है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक और ट्रांसवर्स वेव होती है। कुछ और कैरेक्टरिस्टिक हैं साउंड के, जैसे कि मान लो एक कोई ऑर्केस्ट्रा चल रहा है, उस टाइम पे आपका वायलिन और फ्लूट दोनों बजाए जाते हैं और आपको जो वायलिन और फ्लूट है आपको सेम टाइम पे सेम आपको सेम टाइम पे सुनती हैं दोनों की आवाज़ें, लेकिन दोनों की जो आवाज़ें होती हैं वो थोड़ी डिफरेंट होती हैं और आप उसको डिफ्रेंशिएट कर सकते हो। इसका मतलब ये है कि एक सेकंड में वो कितनी ऑसिलेशन कर रही है वो डिफरेंट है उन दोनों की, ठीक है। मान लो इसने एक सेकंड में चार ऑसिलेशन करी तो इसकी चार हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी होगी, ठीक है। और जो दूसरा है, मान लो फ्लूट है, उसने एक सेकंड में तीन ऑसिलेशन करी तो मैं उसको बोलूंगी कि इसकी तीन हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी होगी। तो ये फ्रीक्वेंसी अलग होने की वजह से आप इन दोनों साउंड्स को डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। और इसी चीज को हम कहते हैं कि ये थी इसकी पिच, जिसकी जितनी ज्यादा फ्रीक्वेंसी होगी, मतलब एक सेकंड में जितनी ज्यादा उसकी ऑसिलेशन होगी उसकी पिच उतनी ज्यादा हाई होगी। लेकिन एक सेकंड में अगर उसकी ऑसिलेशन कम है, एक सेकंड में अगर उसने कम ऑसिलेट किया है किसी पार्टिकल ने, तो हम उस टाइम पे कहते हैं कि इसकी जो पिच है वो उतनी कम है। तो यहाँ पे मैंने आपको बताया है कि higher is the frequency, higher is the pitch, ठीक है। जितनी लो होगी फ्रीक्वेंसी उतनी लो आपकी पिच होगी, यहाँ पे आप देख सकते हो। नेक्स्ट है आपका intensity of sound. Intensity of sound का मतलब ये होता है कि मान लो आपका एक यूनिट एरिया है, ठीक है, मान लो एक आपका कोई यूनिट एरिया है, उस एरिया के थ्रू आपकी कितनी वेव्स ट्रेवल कर रही हैं, ठीक है, इस यूनिट एरिया के थ्रू आपकी कितनी वेव, वेव्स जो हैं वो हर एक सेकंड में कितनी वेव्स ट्रेवल कर रही हैं, उसको हम कहते हैं कि ये है इंटेंसिटी ऑफ साउंड। जो इंटेंसिटी ऑफ साउंड है वो लाउडनेस से डिफरेंट होता है। लाउडनेस मैंने आपको बताया कि एक पार्टिकल अपनी मीन पोजीशन से कितनी एक्सट्रीम पोजीशन पे गया, वो होता है उसका एम्पलीट्यूड। जितना ज्यादा एम्पलीट्यूड होगा उतनी ज्यादा जो आवाज है वो लाउड होगी। तो अगर आपको ऐसे कोई डायग्राम सा आ जाए उसमें एम्पलीट्यूड कम हो और एक और डायग्राम आए जिसमें एम्पलीट्यूड ज्यादा हो और आपको पूछा जाए कि इसमें से बताओ सॉफ्ट साउंड कौन सी है, तो जिसका जितना कम एम्पलीट्यूड तो आप बोलोगे कि ये वाली साउंड सॉफ्ट है और ये वाली साउंड क्या है, बहुत ज्यादा लाउडर है, ठीक है। नेक्स्ट कुछ और कैरेक्टरिस्टिक्स हैं साउंड के, जैसे जो साउंड की स्पीड है वो कम होती है as compare to speed of light. एक ये चीज आपने याद रखनी है, डायरेक्ट क्वेश्चन के वे में आपको पूछ लिया जाता है। दूसरा है कि साउंड को कोई ना कोई मीडियम चाहिए ट्रैवल करने के लिए और उस मीडियम की कोई भी प्रॉपर्टी हो सकती है। फॉर एग्जाम्पल जो साउंड है वो सॉलिड में अलग तरीके से ट्रैवल करती है, मतलब उसमें उसकी आवाज़ अलग होती है, लिक्विड में उसकी आवाज़ अलग होती है और गैसेस में उसकी आवाज़, गैशियस में उसकी आवाज़ अलग होती है। तीसरी इसकी प्रॉपर्टी ये है कि सबसे ज़्यादा साउंड सॉलिड्स में होती है। अगर आप, आपकी जो साउंड है वो सॉलिड मीडियम के थ्रू ट्रैवल करी है तो उस टाइम पे आपकी आवाज़ ज़्यादा होगी एज कंपेयर टू गैशियस। क्यों? क्योंकि गैशियस में जो पार्टिकल्स होते हैं वो एक दूसरे से बहुत दूर होते हैं और दूर होने की वजह से तो वो इजीली एक दूसरे पार्टिकल्स को एनर्जी ट्रांसफर नहीं कर सकते। लेकिन अगर मैं सॉलिड की बात करूं, सॉलिड में जो पार्टिकल्स हैं वो अपनी ही जगह पे रहते हैं और बहुत क्लोजली कंपैक्टली पैक्ड होते हैं।
तो इस टाइम पे पार्टिकल्स एक दूसरे को एनर्जी जल्दी जल्दी ट्रांसफर कर सकते हैं, इसीलिए सॉलिड्स में जो साउंड प्रोड्यूस होती है वो ज़्यादा होती है एज कंपेयर टू गैशियस। ठीक है, नेक्स्ट इसका जो कैरेक्टरिस्टिक है वो ये है कि जैसे जैसे आप टेम्परेचर को इंक्रीज करते जाओगे वैसे वैसे आपकी जो साउंड है वो इंक्रीज होती जाएगी। वही मैंने कैसे बताया, जैसे कि मान लो ये एक कोई चीज़ है, वेसल है जिसके अंदर पानी है, ठीक है, आपने इसको गैस पे उबालने के लिए रख दिया। यहाँ पे जो पार्टिकल्स हैं इनको काइनेटिक एनर्जी मिल जाएगी, ये हीट एब्जॉर्ब करेंगे, इनको काइनेटिक एनर्जी मिल जाएगी और ये मॉलिक्यूल्स गैशियस में कन्वर्ट हो जाएंगे। दैट मीन्स ये जो मॉलिक्यूल्स हैं एक दूसरे से दूर जाना शुरू हो जाएंगे। इन द सेम वे अगर मैं साउंड की बात करूं तो साउंड में जो पार्टिकल्स होते हैं वो एक, जब उनको हीट एनर्जी मिल जाती है तो वो एक दूसरे से दूर जाना शुरू कर देते हैं और जल्दी जल्दी कोलाइड होना शुरू कर देते हैं। जैसे जैसे हम टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं उसकी वजह से जो पार्टिकल्स हैं एक दूसरे के साथ बहुत ज़्यादा जल्दी कोलाइड होना शुरू हो जाते हैं। जब वो एक दूसरे से कोलाइड होते हैं तो वो एनर्जी को ट्रांसफ़र कर देते हैं, उसकी वजह से जो आपकी साउंड है वो इंक्रीज हो जाती है। तो जितना ज़्यादा टेम्परेचर होएगा उतनी ज़्यादा आपकी साउंड होगी। यहाँ पे मैंने आपको दिया हुआ है कि किस किस सब्सटेंस की कितनी कितनी स्पीड होती है। आपने ये एज इट इज़ इसको मतलब क्रैम नहीं करना है, बस आपने थोड़ा सा आइडिया रखना है कि जो सॉलिड्स है उसमें जो साउंड है वो ज़्यादा होती है as compare to liquids and as compare to gases. ठीक है, थोड़ा आइडिया होना चाहिए। जैसे कि आपका वाटर है उसमें साउंड ज़्यादा होती है as compare to ethanol and methanol. बाकी अगर हाइड्रोजन की गैसेज है उसमें साउंड ज़्यादा होती है as compare to sulphur dioxide. ठीक है, एल्यूमिनियम में साउंड ज़्यादा होती है as compare to iron, brass and glass, मतलब ग्लास में सबसे कम होती है सॉलिड्स के केस में, एल्यूमिनियम, आयरन और ब्रास के वे में अगर मैं इनको कंपेयर करूं तो। ओके, नेक्स्ट है आपका सोनिक बूम। सोनिक बूम का मतलब ये है अगर किसी ऑब्जेक्ट की जो स्पीड है साउंड की वो as compare to sound in air से ज़्यादा हो जाए, मतलब हवा में जितनी साउंड है और उस ऑब्जेक्ट की कितनी साउंड है, अगर उस ऑब्जेक्ट की साउंड हवा की साउंड से एक्सीड कर जाए तो उस टाइम पे मैं बोलती हूँ कि ये एक सोनिक बूम है। ठीक है, जब भी एक सोनिक बूम क्रिएट होता है, फॉर एग्जांपल एक जेट प्रोपल्शन हुआ आपका, बुलेट्स मूव करी, जो भी आपकी रॉकेट्स हैं, मिसाइल्स हैं, ठीक है, तो उनकी जो आवाज़ है वो हवा के अंदर जितनी भी आवाज़ है उससे कहीं ज़्यादा होती है, तो उसको मैं बोलती हूँ कि ये एक सोनिक बूम है। सोनिक बूम से जो भी वेव्स क्रिएट होती हैं उसको हम शॉक वेव्स कहते हैं। ठीक है, और ये शॉक्स वेव के अंदर कैपेबिलिटी होती है कि ये किसी भी विंडो ग्लास को या बिल्डिंग्स को डैमेज कर सकते हैं। इनकी इतनी ज़्यादा साउंड होती है कि ये किसी भी बिल्डिंग्स और किसी भी विंडो ग्लासेस को डैमेज कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपके लॉज। अब जो साउंड है वो किसी लॉज पे बेस्ड है। जैसे आपकी जो लाइट है, हम पढ़ते हैं ना कि भाई इंसिडेंट लाइट का जो एंगल है वो रिफ्लेक्टेड लाइट के लाइट के एंगल के इक्वल है। वैसे ही साउंड के कुछ ना कुछ लॉज होते हैं। जो इसका पहला लॉ है वो ये कहता है कि जिस एंगल पे साउंड आएगा उसको हम इंसिडेंट एंगल कहते हैं, इंसिडेंट एंगल कहते हैं। जिस एंगल पे यहाँ पर साउंड आई उसी एंगल पे ही जो साउंड है वो रिफ्लेक्ट बैक होगी। तो पहला लॉ मैंने क्या बताया, जिस एंगल पे आपकी साउंड आई है उसी एंगल पे आपकी साउंड रिफ्लेक्ट बैक होगी। दैट मीन्स साउंड के अंदर कैपेबिलिटी है कि वो रिफ्लेक्शन कर सकती है। दूसरा इसका जो ये लॉ है वो ये है कि इसमें जो इंसिडेंट रे है, जो रिफ्लेक्टेड रे है और जो आपका नॉर्मल है, नॉर्मल मतलब ये बीच वाला जो हम जहां से इंसिडेंट एंगल और रिफ्लेक्टेड एंगल को मेजर कर रहे हैं इसको हम नॉर्मल कहते हैं, ठीक है। वो हमेशा जिस भी जिस भी जगह पर साउंड आई है वो हमेशा उसके 90 डिग्री एंगल पे होता है, ठीक है, जो नॉर्मल होता है। तो दूसरा जो आपका लॉ है वो ये कहता है कि जो भी इंसिडेंट रे है और जो भी रिफ्लेक्टेड रे है और जो आपका नॉर्मल है वो सेम प्लेन में ही लाई करेंगे। प्लेन का मतलब है मान लो एक आपने ड्राइंग शीट ले ली कोई, ठीक है, तो वो एक प्लेन हो गया, वो थ्री डी में नहीं है, वो एक प्लेन हो गया। मान लो एक टेबल का सरफेस हो गया, वो भी एक प्लेन हो गया। थ्री डी होता है आपकी जिसकी तीन एक्सिस होती हैं, जिसकी एक्स एक्सिस होती है, वाई एक्सिस होती है और जिसकी जेड एक्सिस होती है। तो हम प्लेन की बात करें तो यहाँ पे हम सिर्फ एक्स और वाई एक्सिस की बात करेंगे, मतलब कोई भी दो एक्सिस की बात करनी है हम हमने यहाँ पर, ठीक है। तो दूसरा आपका लॉ ये हो गया कि ये जो तीनों चीजें हैं, नॉर्मल हो गया, इंसिडेंट रे हो गया और रिफ्लेक्टेड रे हो गया, वो तीनों एक ही प्लेन में लाई करती हैं, ठीक है, ओके। इसके हम आ, कुछ एप्लीकेशंस देख सकते हैं। फॉर एग्जांपल अब एको क्या होता है, मान लो एक कोई पर्सन है जो यहाँ पर खड़ा है, ठीक है, यहाँ पर एक कोई बहुत बड़ा सा ऑब्जेक्ट है, इसने साउंड प्रोड्यूस करी। अब जिस जो इसने साउंड प्रोड्यूस करी, अभी हमने पढ़ा कि इसका लॉ है रिफ्लेक्ट बैक करने का, ठीक है। मान लो इसकी जो साउंड है वो यहाँ पर आके इंसिडेंट हुई और इस पॉइंट से ही ये रिफ्लेक्ट बैक हुई, ठीक है, और इसको अपनी आवाज दोबारा से सुनाई दी 0.1 सेकंड के बाद, तो इस चीज को हम कहते हैं एको। फॉर एग्जाम्पल आपने कोई भी चीज बोली, मान लो आपने हेलो बोला, तो वो किसी ऑब्जेक्ट से टकराकर दोबारा से आपको सुनी, इसको हम कहते हैं एको। इसकी कंडीशन क्या है? इसकी कंडीशन ये है कि हमेशा जो भी एको हमें सुनाई देगी वो हमेशा 0.1 सेकंड के हमारे बोलने के बाद ही सुनाई देनी चाहिए। दूसरी जो कंडीशन है वो इसकी ये है कि इसमें जो भी साउंड प्रोड्यूस कर रहा है वो वाली साउंड और जो भी साउंड रिफ्लेक्ट बैक हो रही है वो दोनों साउंड अलग अलग सुनाई देती हैं। फॉर एग्जाम्पल आपने हेलो बोला और दोबारा से आपको हेलो की आवाज़ सुनाई दी, तो जो साउंड आपने प्रोड्यूस करी और जो साउंड आपकी रिफ्लेक्ट बैक हुई वो दोनों साउंड अलग अलग थी, ठीक है। ये हो गया आपका एको। दूसरा है आपका रेवर्बरेशन। जो रेवर्बरेशन होता है उसमें होता क्या है, फॉर एग्जाम्पल आप किसी एक हॉल में, ऑडिटोरियम में बैठे हो आप, किसी ऑडी में बैठे हो और वहां पे एक माइक में किसी बंदे ने कोई चीज बोली, ठीक है, उसने बोला हेलो, और वो हेलो आपको काफी देर तक सुनती रही, जैसे हेलो ओ ऐसे करके सुनती रही, तो उस चीज को हम कहते हैं रिवर्बरेशन। इसका मतलब जो साउंड आपने प्रोड्यूस करी है वो काफी देर तक रिपीट होती गई है, ठीक है। इसमें कोई ऐसी कंडीशन नहीं होती कि आपकी आवाज़ जो है वो हमेशा वन सेकंड के 0.1 सेकंड के बाद ही सुननी चाहिए, या फिर इसकी जो दूसरी कंडीशन एको की हम पढ़ते थे कि इसमें जो प्रोड्यूस कर रहा है साउंड वो वाली और जो रिफ्लेक्ट बैक हो रही है साउंड वो दोनों अलग अलग होनी चाहिए, तो इसमें ये दोनों कंडीशन अप्लाई नहीं करती हैं। तो I hope आपको रिवर्बरेशन समझ में आ गया होगा। अब रेवर्बरेशन को रिड्यूस करने के लिए जो ऑडिटोरियम है उसके जो रूफ्स हैं और उसकी जो वॉल है उसको हम किसी ऐसे मटेरियल से कवर करते हैं ताकि जो आवाज़ है वो दोबारा से रेवर्बरेशन ना हो, ठीक है, मतलब ऐसे इलोंगेटेड जो आवाज़ है वो आपको ना सुने, ठीक है। ऐसे ही हम जो ऑडिटोरियम की सीट्स वगैरह हैं उसमें भी कुछ ना कुछ ऐसा मटेरियल डालते हैं ताकि वो साउंड को एब्जॉर्ब कर ले और रिफ्लेक्ट बैक ना करे, ठीक है, ओके। अब इस चीज़ को फॉर एग्जांपल आप एक हॉल में बैठे हो और उस हॉल में ये आपका स्पीकर लगा हुआ है और इसने कोई ना कोई साउंड प्रोड्यूस करी, तो मैंने बोला कि जो साउंड है वो किसी सरफेस पे जाएगी और वहां से इंसिडेंट होगी और वहां से रिफ्लेक्ट बैक होगी, तो that means वो अलग अलग एंगल पे इंसिडेंट होगी और अलग अलग एंगल पे रिफ्लेक्ट बैक होगी। ऐसे तो जो भी पर्सन ऑडिटोरियम में बैठा बैठा है उसको आवाज़ अलग अलग टाइम पे सुनाई देगी। तो इस चीज़ को ओवरकम करने के लिए ऑडिटोरियम में एक साउंड बोर्ड लगाया जाता है, ठीक है। तो एक कवर्ड साउंड बोर्ड लगाया जाता है। उसमें होता क्या है, फॉर एग्जाम्पल ये आपका सोर्स है जहां से साउंड प्रोड्यूस हो रही है, तो यहाँ पे पीछे आपका साउंड बोर्ड लगा दिया गया ताकि यहाँ से इक्वल डिस्टेंस पे आपकी जो आवाज़ है वो ट्रेवल करे और यहाँ से हर एक को ये आवाज़ इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाए, ठीक है। तो इसीलिए हम ऑडिटोरियम में साउंड बोर्ड्स लगाते हैं। नेक्स्ट है आपका रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड का एक और एप्लीकेशन। फॉर एग्जाम्पल आपकी जो शहनाइज होगी, जो आपके ट्रम्पेट्स होंगे, वो कुछ इस तरीके के होते हैं ना, ऐसे होते हैं। तो इसके अंदर एक इलोंगेटेड सी ट्यूब होती है। तो कोई भी सोर्स जो है जब वो साउंड प्रोड्यूस करेगा उसकी वजह से जो साउंड है वो इस ट्यूब के अंदर दोबारा दोबारा से रिफ्लेक्ट बैक होती जाएगी। जब वो रिफ्लेक्ट बैक होएगी इसका मतलब जो साउंड की एनर्जी है वो लॉस नहीं हुई है। अगर साउंड की एनर्जी लॉस नहीं हुई है, वो दोबारा दोबारा से यहाँ पे रिफ्लेक्ट बैक होएगी, इस रिफ्लेक्शन की वजह से ये साउंड एम्पलीफाई कर जाती है और इसीलिए हमें यहाँ से बहुत ज़्यादा साउंड सुनाई देती है। तो ऐसे ही जो आपका नेक्स्ट है, जैसे हॉर्न है तो वहाँ पे भी एक ट्यूब लगाई गई है।
जैसे ही आप यहाँ पे कोई ना कोई साउंड प्रोड्यूस करते हो तो वो रिफ्लेक्शन ज़्यादा देर रिफ्लेक्शन होने की वजह से तो यहाँ से बहुत ज़्यादा साउंड प्रोड्यूस होती है, ठीक है। तो ये किसका एप्लीकेशन है, जो साउंड है वो रिफ्लेक्ट करती है, उसकी वजह से वो एक किसी ट्यूब में अगर ट्रैवल करे तो उसकी वजह से वो एम्पलीफाई हो जाती है और हमें ज़्यादा आवाज़ सुनाई देती है। नेक्स्ट है आपका स्टेथोस्कोप। जो स्टेथोस्कोप है वो भी एक ऐसा मेडिकल इंस्ट्रूमेंट है जो कि जो डॉक्टर्स हैं वो यूज़ करते हैं ताकि जो आपकी हार्ट की आवाज़ है उसको ज़्यादा सुन सकें। उसके अंदर भी तो एक ऐसी लॉन्ग सी ट्यूब होती है ना, इसमें होता क्या है, फॉर एग्जाम्पल उन्होंने आपकी हार्ट की साउंड सुनी और वो जो साउंड है यहाँ पे दोबारा दोबारा रिफ्लेक्ट होने की वजह से वो बहुत ज़्यादा एम्पलीफाई हो जाएगी और यहाँ पे जो डॉक्टर हैं उनको ये आवाज़ ज़्यादा सुनाई देगी, तो इस वजह से वो जो पल्स रेट है वो ज़्यादा ईजीली चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका रेंज ऑफ हियरिंग। मान लो कोई आवाज़ है वो हमारे कानों के लिए बहुत ही ज़्यादा एक तरह से पॉल्यूशन की तरह बिहेव कर रही है, नॉइज़ की तरह बिहेव कर रही है, ठीक है। वो किस पे डिपेंड करता है, वो डिपेंड करता है कि उस साउंड की कितनी फ्रीक्वेंसी है, ठीक है। जो हमारे कानों को मतलब बिल्कुल सही सुनने वाली आवाज़ है उसकी फ्रीक्वेंसी 20 हर्ट्ज से लेके 20,000 हर्ट्ज के बीच में होनी चाहिए, तभी वो आवाज़ हमारे कानों को सुनाई देगी। अगर कोई आवाज़ 20 हर्ट्ज से नीचे है तो वो हमें सुनाई नहीं देगी, या फिर कोई आवाज़ 20,000 हर्ट्ज से बहुत ज़्यादा है तो वो इतनी एक्सेस की आवाज़ है कि वो हमारे जो ईयर के ईयर ड्रम्स होते हैं, टिम्पैनियम मेम्ब्रेन होती है, उसको डिस्ट्रॉय कर देती है। मतलब हमारी जो रेंज होती है हियरिंग की, that is from 20 hertz to 20,000 hertz. जो आपका 20 हर्ट्ज है उसका मतलब ये है कि एक सेकंड के अंदर, मान लो ये टाइम था एक सेकंड, इस सेकंड के अंदर टोटल 20 ऑसिलेशंस हुई हैं, इसको हम कहते हैं 20 हर्ट्ज, ठीक है। अगर हम चिल्ड्रन की बात करें जो अंडर 5 एज के होते हैं तो उनके अंदर थोड़ी ज़्यादा कैपेबिलिटी है, होती है कि वो थोड़ी और ज़्यादा फ्रीक्वेंसी की आवाज़ को सुन सकते हैं। तो कितनी सुन सकते हैं वो, अ, 25 किलो हर्ट्ज, मतलब जैसे हमने यहाँ पे लिखा ना 20,000 हर्ट्ज, that means ये 25,000 हर्ट्ज तक जो चिल्ड्रन है वो इतनी फ्रीक्वेंसी की आवाज़ को सुन सकते हैं। और कुछ एनिमल्स जैसे कि डॉग्स वगैरह हो गए, ये भी ये 25 किलो हर्ट्ज तक सुन सकते हैं। अगर मैं, अ, जो ओल्डर पीपल है उनकी बात करूं तो उनकी जो फ्रीक्वेंसीज है, जो उनकी कानों में आवाज़ सुनने की जो कैपेसिटी है वो थोड़ी डिक्रीज हो जाती है, ठीक है। तो ये चीज़ आपने याद रखनी है। बाकी अगर मैं बात करूं कि जो हमारी साउंड प्रोड्यूस होती है, जो भी ह्यूमंस साउंड प्रोड्यूस करते हैं, जैसे अभी मैं बोल रही हूँ तो मैं साउंड प्रोड्यूस कर रही हूँ, तो ये साउंड मैं कैसे प्रोड्यूस कर रही हूँ, तो जो भी साउंड्स है आपकी वो आपके साउंड बॉक्स प्रोड्यूस करता है जो आपके लेरिक्स में होता है, ठीक है, मान लो ये आपकी विंड पाइप है, ठीक है, इस विंड पाइप के ऊपर एक लेरिक्स होता है, एक ऑर्गन होता है पर्टिकुलरली। तो इस ऑर्गन के अंदर कुछ ऐसी कॉर्ड्स होती हैं जिनको हम true cords, true vocal cords और फॉल्स वोकल कॉर्ड्स कहते हैं। ठीक है, तो जैसे ही मैं हवा को बाहर छोड़ती हूँ, मतलब एक्सहेल करती हूँ, तो उसकी वजह से ये जो वोकल कॉर्ड्स होती हैं ये वाइब्रेट करती हैं और इसी वजह से जो ह्यूमंस हैं अपनी साउंड को प्रोड्यूस कर सकते हैं। ठीक है, तो अपनी वोकल कॉर्ड्स यूज करके प्रोड्यूस करते हैं। दो तरह की वोकल कॉर्ड्स होती हैं, एक ट्रू वोकल कॉर्ड्स होती हैं, एक फॉल्स वोकल कॉर्ड्स होती हैं। ठीक है, ओके। अब बात करते हैं कि ऐसी फ्रीक्वेंसीज जो 20 हर्ट्ज के नीचे की फ्रीक्वेंसीज हैं उसको हम कहते हैं इंफ्रासोनिक साउंड या इंफ्रासाउंड भी कह देते हैं। इसका एप्लीकेशन कहाँ पे है? जैसे जो आपके अर्थक्वेक्स होते हैं, जो अर्थक्वेक्स होते हैं वो इंफ्रासोनिक वेव्स प्रोड्यूस करते हैं, जिसकी वजह से भी जो भी ऐसे डॉग्स वगैरह हैं तो वो इंफ्रासोनिक वेव्स को सुन सकते हैं, मतलब थोड़ी सी ऐसी फ्रीक्वेंसी वेव्स को सुन सकते हैं जो कि ट्वेंटी हर्ट्ज से थोड़ी सी कम है। तो इसीलिए जो अर्थक्वेक्स हैं उन चीज़ों को वो पहले ही मतलब एनालाइज कर लेते हैं कि अर्थक्वेक आने वाला है। ठीक है, और ऐसी फ्रीक्वेंसीज जो ट्वेंटी किलो हर्ट्ज से ज़्यादा हैं, मान लो हमारी जो ऑडिबल रेंज है वो ट्वेंटी हर्ट्ज से लेके ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज तक की है ना, मतलब ट्वेंटी किलो हर्ट्ज भी मैं लिख सकती हूँ इसको। ठीक है, तो हमारी जो रेंज है वो ट्वेंटी हर्ट्ज से लेके ट्वेंटी किलो हर्ट्ज तक की है। जो भी साउंड ट्वेंटी हर्ट्ज से नीचे की होएगी उनको हम बोलेंगे इंफ्रासोनिक। ठीक है, और जो भी साउंड ट्वेंटी किलो हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी से ज्यादा की होगी उसको हम बोलते हैं अल्ट्रासोनिक। ठीक है, तो जो अल्ट्रासाउंड है या you can say जो अल्ट्रासोनिक वेव्स हैं वो कुछ एनिमल्स प्रोड्यूस करते हैं, जैसे कि डॉल्फिन्स हो गया, बैट्स हो गया, है ना, ऐसे कुछ एनिमल्स प्रोड्यूस करते हैं। जैसे अब मॉथ है, मॉथ या उसकी जो सर्टेन फैमिली है वो अल्ट्रासोनिक वेव्स के बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव है। मतलब मान लो एक बैट ने अगर कोई अल्ट्रासोनिक वेव प्रोड्यूस करी तो वो मॉथ को बहुत जल्दी पहुंच जाएगी, मतलब मॉथ उसको सुन सकता है, तो उसे पता चल जाएगा कि उसका प्रे आ चुका है। ठीक है, और जो आपके रैट्स हैं वो भी अल्ट्रासोनिक वेव्स प्रोड्यूस करते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं हम। जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है that is about hearing aid. जो आपकी हियरिंग एड होता है, मतलब जो ऐसे लोग हैं जिनको मतलब अच्छी तरह सुनाई नहीं दे रहा है तो वो हियरिंग एड का यूज़ करते हैं। उसमें वो यूज़ कैसे करते हैं, मान लो कोई ऐसी साउंड है जो उनके कानों के लिए बहुत ही ज़्यादा मतलब बहुत कम आवाज़ है, तो वो हियरिंग एड यूज़ करते हैं। उसमें होता क्या है, उसमें एक माइक्रोफोन लगा होता है। ठीक है, वो माइक्रोफोन साउंड को लेता है और उस साउंड को एम्पलीफाई करने के बाद दोबारा से जो पर्सन, जिस पर्सन ने हियरिंग एड लगाया हुआ है उसको एक तरह से वो आवाज़ सुना देता है। मतलब कोई आवाज़ बहुत कम है तो उसको एम्पलीफाई करके इस पर्सन को वो आवाज़ सुन जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट है आपका जो अल्ट्रासाउंड है उसकी कुछ एप्लीकेशंस देखते हैं। जैसे जो अल्ट्रासाउंड वेव्स है वो हम इंडस्ट्रीज और मेडिकल पर्पसेस के लिए यूज़ करते हैं, क्योंकि जो अल्ट्रासोनिक वेव्स होती हैं वो ऐसी वेव्स होती हैं जिनकी बहुत ज़्यादा आवाज़ होती है, या मैं कह सकती हूँ बहुत ज़्यादा हाई पिच आवाज़ होती है इनकी, बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंसी की आवाज़ होती है। तो इसीलिए जो हम अल्ट्रासोनिक वेव्स हैं वो कई चीज़ों को साफ करने के लिए हम हेल्प यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल ये एक कोई बॉक्स है, मेटल बॉक्स है, अगर इसके किसी क्रेविसेस के अंदर कोई पार्टिकल्स फंसे हैं तो मैं उस साउंड वेव को, अल्ट्रासोनिक की जो साउंड वेव्स हैं उनको यूज़ करके इन पार्टिकल्स को रिमूव कर सकती हूँ। दैट मीन्स अल्ट्रासोनिक वेव्स जो हैं वो क्लीनिंग पर्पसेस के लिए भी यूज़ होती हैं। अगर मान लो एक और इसकी एप्लीकेशन ये है कि इस अगर मैंने डिटेक्ट करना है कि इस मेटल बॉक्स के अंदर कोई क्रैक तो नहीं आया, तो उस हिसाब से मैं यहाँ से अल्ट्रासोनिक वेव को अंदर डालूंगी और इसकी वजह से जिस टाइम पे वो रिफ्लेक्ट हो जाएंगी तो मुझे पता चल जाएगा कि हाँ यहाँ पे डिटेक्टर ने रिसीव नहीं किया है, दैट मीन्स इस मेटल ब्लॉक के अंदर कुछ ना कुछ क्रैक है। और मैं कहाँ पे यूज़ करती हूँ, इकोकार्डियोग्राफी में यूज़ करती हूँ। इकोकार्डियोग्राफी का मतलब होता है कि जो आपके डॉक्टर्स होते हैं वो अल्ट्रासोनिक वेव्स को यूज़ करते हैं ताकि जो आपकी हार्ट की साउंड्स है या आपके हार्ट का जो स्ट्रक्चर है उस हिसाब से अल्ट्रासोनिक वेव्स रिफ्लेक्ट करके वो डिटेक्ट कर सकें कि आपके हार्ट में कहाँ पर वेंट्रिकल है, कहाँ पर ऑरिकल्स हैं, तो ये सब चीज़ें वो डिटेक्ट कर सकते हैं, कौन सी सेप्टम कहाँ पे है, ये सब चीज़ें वो डिटेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका अल्ट्रासाउंड। जैसे जो भी अल्ट्रासाउंड होता है, मतलब आपकी हर एक ऑर्गन के बारे में, इंटरनल ऑर्गन्स के बारे में हम डिटेक्ट करते हैं, तो वो सारे हम अल्ट्रासोनिक वेव्स ही वहाँ पे यूज़ करते हैं। नेक्स्ट एप्लीकेशन है इसकी, अगर मान लो किडनी में कोई स्टोन हो जाए तो हम इतनी ज़्यादा फ्रीक्वेंसी की अल्ट्रासोनिक वेव्स यूज़ करके उस स्टोन को क्या कर देते हैं, ब्रेक कर देते हैं, उसके फाइन ग्रेन्स बन जाते हैं और अल्टीमेटली वो यूरिन के थ्रू बाहर हो जाते हैं। Next topic is sonar. Sonar का मतलब है, जो सोनार है उसकी जो फुल फॉर्म है that is sound navigation and ranging. That means हमने साउंड वेव्स को यूज करके नेविगेशन करनी है, ठीक है। मान लो ये आपकी कोई शिप है, ठीक है, वो ऐसे पानी में है और इसने डिटेक्ट करना है कि इसका जो सी बेड है वो कितनी दूरी पे है, ठीक है। तो यहाँ पे सोनार का, सोनार जो है वो लगा होता है। बेसिकली सोनार में एक ट्रांसमीटर होता है और एक डिटेक्टर होता है। जो ट्रांसमीटर होता है वो अल्ट्रासोनिक वेव्स को प्रोड्यूस करता है। जब ये अल्ट्रासोनिक वेव्स सी बेड पे जाके रिफ्लेक्ट बैक होती हैं तो डिटेक्टर इसको डिटेक्ट कर लेता है और डिटेक्टर इस अल्ट्रासोनिक वेव्स को इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। तो इससे मैं पता चला सकती हूँ कि जो शिप है उसके कितनी दूरी पे, मतलब ये वाला डिस्टेंस मैं पता लगा सकती हूँ।
कि कितनी दूरी पे आपका जो सी बेड है वो कितनी दूरी पर है। कैसे पता चला सकती हूँ मैं? फॉर एग्जाम्पल आपका जो ये एक शिप है और ये आपका सी बेड है, तो यहाँ से अगर आप ट्रांसमीटर से कोई अल्ट्रासोनिक वेव नीचे फेंकोगे तो ये सी बेड तक यहाँ तक पहुंचेगी और ये दोबारा से ट्रांसमीटर इसको डिटेक्ट कर लेगा। तो इस प्रोसेस में जितना भी टाइम लगा वो टाइम को मैं रिकॉर्ड कर लूंगी, ठीक है। उस टाइम को मैंने रिकॉर्ड कर लेना है और मुझे पता है क्योंकि ये वाटर है तो मुझे पता है कि इस वाटर में जो स्पीड है, that means speed of sound है, speed of sound in water मुझे पता है, ठीक है। तो मैं यहां से ये कैलकुलेट कर सकती हूं कि जो स्पीड होती है वो होती है distance upon time, distance upon time. तो टाइम मैंने रिकॉर्ड कर लिया और मुझे पता है कि स्पीड कितनी है, तो यहां से मैं डिस्टेंस कैलकुलेट कर सकती हूँ। और डिस्टेंस हमने कैलकुलेट कैसे करना है, क्योंकि जितना डिस्टेंस ये नीचे रिफ्लेक्ट गई है उतना ही डिस्टेंस ये ऊपर आई है, that means हमेशा मैंने इसको टू डी लेना है। तो ये जो आपका सोनार है ये हम डिस्टेंसेस को मेजर करने के लिए कि एक शिप अपने सी बेड से कितनी दूर है उस चीज़ में हम इसको यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका एको रेंजिंग। जो आपकी बैट्स होती हैं वो अल्ट्रासोनिक वेव्स प्रोड्यूस करती हैं। अगर मान लो इनका आगे कोई प्रे आ जाए तो उनसे वो जो अल्ट्रासोनिक वेव्स हैं वो रिफ्लेक्ट बैक हो जाती हैं, तो इन्हें पता चल जाता है कि हमारा जो प्रे है वो इतनी दूरी पे है। अगर जल्दी रिफ्लेक्ट बैक होगी तो इसका मतलब हमारा जो प्रे है वो थोड़ी नज़दीक है, ठीक है। तो इसको कहते हैं हम एको रेंजिंग। तो जो बैट्स हैं वो इन्हीं चीज़ को यूज़ करती हैं। तो आपका ये क्वेश्चन भी आया हुआ था नायब तहसीलदार के पेपर में कि आपका ये क्वेश्चन भी आया हुआ था नायब तहसीलदार के पेपर में कि जो बैट्स हैं वो इंफ्रासोनिक वेव्स यूज करती हैं, अल्ट्रासोनिक वेव्स यूज करती हैं या नॉर्मल सोनिक वेव्स यूज करती हैं। तो आपका इसका आंसर बना था कि वो अल्ट्रासोनिक वेव्स यूज करती हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका structure of human ear. For example अगर हम कोई भी आवाज़ सुनते हैं तो वो आवाज़ हमारे कानों तक जाती है और हम उसको सुन सकते हैं। तो हमने उस चीज़ को सुना कैसे? That means हमारे कान में कोई ना कोई ऐसी चीज़ बनी हुई है जिसकी वजह से वो जो साउंड वेव्स हैं वो इलेक्ट्रिकल इम्पल्सेस में कन्वर्ट होकर हमारे ब्रेन तक ये मैसेज दे रही हैं कि हमें ये वाली आवाज़ सुनाई दे रही है, ठीक है। तो आपका जो ईयर होता है उसके अंदर तीन पार्ट्स होते हैं, एक होता है आउटर ईयर, एक होता है मिडल ईयर और एक होता है इनर ईयर। जो आपका आउटर ईयर होता है उसके दो पार्ट्स होते हैं, एक तो होता है आपका पिना। पिना का मतलब ये वाला जो आपका कार्टिलेज वाला पोर्शन है ईयर का उसको हम पिना कहते हैं। इसका काम होता है कोई भी साउंड अगर प्रोड्यूस हो रही है तो ये पिना उस साउंड को कलेक्ट करने में हेल्प करता है। नेक्स्ट पार्ट है आपका एक्सटर्नल ईयर का, वो है आपकी एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल। इस एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल में जो आपकी आवाज़ है, वेव्स हैं, साउंड वेव्स हैं, वो यहाँ पर ट्रैवल करेंगी और अल्टीमेटली आपकी टिम्पैनिक मेम्ब्रेन के पास जाके प्रेशर क्रिएट करेंगी। ये वाली आवाज़ टिम्पैनिक मेम्ब्रेन को हम कान का पर्दा भी कहते हैं, ठीक है। तो इस टिम्पैनिक मेम्ब्रेन के ऊपर ये प्रेशर क्रिएट करेगी और अल्टीमेटली इस प्रेशर को कौन ले लेगा?
इसके अंदर जो तीन बोन्स हैं वो किस में आती है, मिडल ईयर में। आपकी मिडल ईयर के अंदर तीन बोन्स प्रेजेंट होती हैं जिनका नाम होता है हैमर, एनविल और स्टिरप। इन तीनों बोन्स का काम ये है कि ये साउंड वेव्स को लेकर उन वेव्स को एम्पलीफाई कर देती हैं। अगर कोई बहुत छोटी साउंड भी है तो उस वेव को भी वो क्या करेंगी, लेकर एम्पलीफाई कर देंगी, एक दूसरे में वाइब्रेट होकर वो उस साउंड वेव्स को एम्पलीफाई कर देती हैं। ठीक है, अल्टीमेटली आपका शुरू होता है इनर ईयर। इनर ईयर के अंदर आपका कॉक्लिया प्रेजेंट होता है। बेसिकली जैसे मान लो ये आपका तीन बोन्स हो गई, ठीक है, और यहाँ पे आपका कॉक्लिया शुरू हो जाता है। तो यहाँ पर एक ओवल विंडो बनी होती है और जो कॉक्लिया होता है उसके अंदर कुछ ना कुछ लिक्विड प्रेजेंट होता है। तो ये जो लिक्विड है उन साउंड वेव्स को ले लेता है और अल्टीमेटली आपके कुछ न्यूरॉन्स यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं। वो न्यूरॉन्स जब इस साउंड वेव को लेते हैं तो वहां पे नर्व इंपल्स जनरेट होती है और ये जो नर्व इंपल्स हैं वो आपके ब्रेन तक पहुंचती है। ठीक है, वो आपके ब्रेन तक पहुंच जाती हैं और इसीलिए हमें सेंस हो जाता है कि हमें कोई ना की कोई चीज सुनाई दी है। और जो हमारा ब्रेन है अगर कोई आवाज़ सुनता है तो उस आवाज़ को वो डिफ्रेंशिएट कर सकता है, क्योंकि हमारे ब्रेन के अंदर मेमोरी बन जाती है कि ये वाली आवाज़ मैंने पहले सुनी थी। फॉर एग्जाम्पल आपसे अगर कोई फ़ोन पे बात करता है तो आपको पहचान में आ जाता है कि हाँ ये तो मेरा वो वाला फ्रेंड है। दैट मीन्स वो वाली आवाज़ आपने पहले सुनी हुई है और आपके ब्रेन में वो वाली आवाज़ रिकॉर्ड हो जाती है कि इस आवाज़ का कोई पर्सन है। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने आपको थोड़ा सा दिया हुआ है कि पिन्ना क्या होता है, एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल क्या होती है, उसके बाद तीन बोन्स होती हैं आपकी, फिर उसके बाद टिम्पैनियम मेम्ब्रेन होती है जहाँ पर वो प्रेशर लेता है, उसके बाद अल्टीमेटली ईयर ड्रम वाइब्रेट होता है और जो आपकी वाइब्रेशंस हैं वो तीनों बोन्स से क्या हो जाती हैं, एम्पलीफाई हो जाती हैं। और अल्टीमेटली जो आपका इनर ईयर है वो प्रेशर को इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में कन्वर्ट कर देता है और अल्टीमेटली ये जो सिग्नल्स हैं आपका ब्रेन रिसीव कर लेता है। तो दैट इज़ ऑल. तो साउंड चैप्टर में हमने जो भी चीज़ें कवर की हैं वो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा रेलेवेंट हैं, स्पेशली जो इंफ्रासोनिक वेव्स हैं, अल्ट्रासोनिक वेव्स हैं, उनकी जो एप्लीकेशंस, एको क्या होता है, रेवर्बरेशन क्या होता है, इन सब की जो एप्लीकेशंस हैं वो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपसे सीधा पूछा पूछ लिया जाता है कि एको रेडियोग्राफी में कौन सी वेव्स यूज़ होती हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि अल्ट्रासोनिक वेव्स यूज़ होती हैं। ठीक है, तो ये था हमारा साउंड चैप्टर। जो नेक्स्ट हमारा चैप्टर होगा वो होगा electricity and magnetic effect of electric current, तो वो हम नेक्स्ट चैप्टर में कवर करने वाले हैं। आई होप आपको ये चैप्टर समझ आया होगा और हम मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.